हेलो दोस्तों, welcome to the Rocks Creations. तो कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं आप लोग सभी काफ़ी अच्छे होंगे। So welcome back to our channel. और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं SCOYCO का जो ये लेग गार्ड और हैंड गार्ड जो होता है वो दोनों का रिव्यू। और ये मैंने लगभग एक महीना यूज़ कर लिया है और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसा है ये, इसका क्या ड्यूरेबिलिटी टेस्ट भी मैं जो है कर चुका हूँ, प्लस कैसा है, आप लोगों को लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए वो सारा कुछ बताऊंगा। कैरी बैग बोल सकते हो, इस तरह का आपको कैरी बैग मिलता है जो कि ट्रायंगुलर है शेप में। प्लस इसके अंदर से आप लोगों को मिलता है ये आपका हैंड गार्ड है और ये आपका लेग गार्ड है। तो पहले इसे कर देते हैं साइड। और पहले तो मैं इसके बारे में हल्का बताता हूँ कि ये जो है असल में मैं जब आप लोगों ने पिछला का पिछला जो ब्लॉग देखा होगा सरम फॉल, तो उसमें मैं दो बार फिसल के गिर गया था। तो उसमें हुआ क्या ना कि मैं घुटने के बल गिरा था, तो जिस कारण इसमें हल्का सा दरार आ चुका है। तो अगर ये राइडिंग करते हुए भी अगर देखा जाए तो उतना ये ड्यूरेबल नहीं है, जबकि इसका जो कॉस्ट पड़ता है दो हज़ार के आसपास पड़ता है। और दो हज़ार के आसपास होने के बावजूद इसका जो ड्यूरेबिलिटी जो है उतना खास नहीं है। और वैसे अगर पहनने के बाद अगर देखा जाए, आप लोग को पहन के दिखा देता हूँ कि इसका लुक कैसा आता है। तो इस तरीके से दोस्तों ये स्ट्रैप दिया हुआ है, काफ़ी ईजी है, ईजी टू वेयर कह सकते हो। और इसमें आप लोग मूवमेंट भी काफ़ी अच्छा से कर सकते हो, कोई भी आप लोगों को दिक्कत नहीं आएगी। इससे पहले मैंने जो आठ सौ रुपये का जो आता है ना आपका स्टील वाला, जिसमें आपका बॉडी फ्रेम दिया रहता है, वो भी मैंने यूज़ किया है, पर उसमें जो है ना मूवमेंट उतना अच्छा नहीं रहता है। मतलब मूवमेंट वाइज अगर देखा जाए तो ये काफ़ी सही है। तो दोस्तों ये है इसका लेग गार्ड, और लेग गार्ड जैसे देख सकते हो आप लोग काफ़ी सही है और मुझे मूवमेंट करने में कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है। प्लस मैं अभी दौड़ के भी इसमें दिखाऊंगा, तो फिर उससे पहले मैं पहन लेता हूँ हैंड गार्ड। तो ये हैंड गार्ड पहनने का तरीका जो क्या है कि क्योंकि अगर आप लोग अकेले ट्रैवल करते हो तो आप लोग को करना क्या है कि आप लोग ऐसे झुकना है और यहाँ पर इस टाइप से, काफ़ी ईजी टू वियर है, मतलब आराम से आप लोग पहन सकते हो इसे। तो इस टाइप से हो गया ये। दूसरे साइड का भी सेम प्रोसेस। दोस्तों पहनने के बाद जो ये लुक आता है काफ़ी सही। यहाँ पर अगर प्रॉपर आप जैकेट्स पहनोगे ना, जैसे मेरे पास जो जैकेट है मैं अगर उसमें पूरा प्रॉपर वेयर करता हूँ, जैसे साइड में आप लोगों को फोटो दिख रहा होगा, तो किस टाइप का लुक आता है आप लोग देख सकते हो। तो दोस्तों पूरा आप लोग पर जैकेट वेयर करोगे, साथ में इसे वेयर करोगे ना तो काफ़ी सही लुक आता है। प्लस ऐसे भी काफ़ी सही दिख रहा है आप लोगों को। मेन दिखने से क्या है, मतलब प्रोटेक्शन काफ़ी हद तक देगा। प्लस ये जो ये आपका जो दरार पड़ा ना इसमें, वो इसलिए पड़ा क्योंकि मैं कुछ ज़्यादा ही जोर से गिरा था, प्लस मैं पत्थर पर गिर गया था इसलिए। तो ड्यूरेबल आप लोग कह सकते हो कि थोड़ा बहुत तो है, पर इतना ड्यूरेबल नहीं कि आप लोगों को लॉन्ग टर्म के लिए बचा सके। बाकी मूवमेंट में आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, जैसे देख सकते हो मैं दौड़ के दिखाता हूँ आप लोगों को।
ऐसे हैंड में भी जैसे होता है लॉन्ग राइड पे आप लोगों को हल्का चाहिए कि मूवमेंट करना, जैसे कुछ खाना पीना भी होगा तो उसके लिए भी आप लोग को बार बार खोलना की जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी आसान है और ये मूवमेंट काफ़ी आसानी से हो रहा है यहाँ पर। और उतना पड़ा आप लोगों को राइड करते करते पता नहीं चलेगा कि आप लोगों ने कुछ एक्स्ट्रा चीज़ पहना है, काफ़ी हल्का है, तो काफ़ी सही। तो दोस्तों अब आ जाते हैं इस बात पर कि आप लोगों को ये लेना चाहिए कि लेना चाहिए। तो अगर आप लोग अगर संडे राइड केवल करते हो, मतलब डेली राइड राइड अगर आप लोग का नहीं है, बस संडे संडे ही आप लोग राइड पे निकलते हो, तो आप लोग इसे ले सकते हो, काफ़ी सही है। और ये आपके लुक को तो इन्हेंस करेगा ही करेगा, प्लस सेफ्टी भी प्रोवाइड करेगा। पर ये प्लास्टिक का जो है, ये जो पूरा फ्रेम है जो है असल में हार्ड प्लास्टिक का है और इसका क्वालिटी ठीक ठाक ही है, मतलब उतना अच्छा नहीं है। और इसका प्राइस जो है लगभग दो हज़ार का आता है, तो उस रेंज में ये जो है ठीक ठाक ही कहूँगा मैं, इतना अच्छा नहीं है कि आप लोग हमें बोलूँगा कि एकदम इसके लिए जाओ ही जाओ। तो अगर आप लोग ज़्यादा अगर राइड करते हो तो ये आप लोगों के लिए एकदम नहीं है। बाकी इसको पहनने के बाद आप लोगों को ऐसा पता नहीं चलेगा, फील नहीं होगा कि आप लोगों ने कुछ एक्स्ट्रा चीज़ पहना है, भारी एकदम भी नहीं है और काफ़ी ईजी टू वेयर है और काफ़ी आरामदेह है आपका पड़ेगा। और इसका ग्रिप जो सिस्टम होता है वो काफ़ी सही है, ग्रिपिंग ग्रिपिंग में कोई आप लोगों को दिक्कत नहीं आएगा। वैसे तो मुझे एक ही मंथ हुआ है, तो मैं दोबारा से रिव्यू डाल दूँगा आपका दो या तीन महीना बाद कि कैसा है। अभी फ़िलहाल तो इसका एक महीना जो मैंने यूज़ किया है तो काफ़ी सही है, ग्रिप में कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आई है। तो दोस्तों ये था इसका रिव्यू, और कैसा लगा आप लोग कमेंट करो। तो मिलता हूँ फिर आपको अब आने वाले अगले वीडियो में, तब तक के लिए do like and subscribe to my channel और हिट कर देना बेल आइकन को ताकि आपको आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशंस मिल जाए।
पार्सल जो था Amazon से जो मैंने मंगवाया था, वाइड एंगल लेंस जो था वो मुझे रिसीव हो चुका है, जो कि आप अपने फ़ोन से अटैच करोगे और ये आपका हुआ।
इसका जो कैमरा होगा वो ऐसे दिख रहा होगा, तो इस टाइप से आप फिट कर सकते हो देख करके, तो काफ़ी सही। दोबारा मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, अगर हटा दिया जाए तो इतना और लगा दिया जाए तो, तो देख सकते हो, तो काफ़ी सही।